ठगी, झूठ और फरेब के महामंडलेश्वर के तौर पर राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में लगातार बने रहने वाले dhirendra krishna shastri वह bageshwar dham वाले अपने बाबा की दिव्य दरबार में करीब 40 महिलाओं के मंगलसूत्र और गले की चेन चोरी हो गई है। बाबा ने भले चमत्कार नहीं दिखाया हो अपने दिव्य दरबार में और लोगों को ठगी करने के जरिए ही अपनी कमाई की हो, लेकिन चोरों ने वहां चमत्कार दिखाया है और बाबा के दिव्य दरबार से 36 महिलाओं के 4,87,000 की गहने उड़ा लिए हैं। खैर, इस चोरी के लिए dhirendra krishna shastri ने अपने चमत्कार और अपने दैवीय शक्तियों के जरिए उस चोरों को नहीं पकड़ा, बल्कि इनकी चेला और चेली ने, मतलब बेचारी महिलाएं भक्त, थाने गईं। जी हाँ, यह घटना 18 मार्च को मुंबई से सटे मीरा रोड इलाके में है, जहां bageshwar dham के pandit dhirendra krishna shastri ने दरबार लगाया था। यह दरबार 18 और 19 मार्च दो दिन रखा गया था, लेकिन पहले ही दिन 36 महिलाओं के मंगलसूत्र चोरी होने की बाकायदा पुलिस थाने में मुकदमा दर्ज हुआ है। हालांकि चोरी की घटना 60 महिलाओं के साथ हुई है। अब सवाल ये है कि यह चमत्कारी बाबा, जो चमत्कार के नाम पर देश भर में अपने को प्रचारित प्रसारित करता रहता है, वह बताता है कि किस तरह से पर्ची निकालकर लोगों के भाग्य, प्रेम, दुराव, लगाव, छुआव, दुश्मनी सब कुछ को बता देता है। नौकरी कब मिलेगी, रोग कब खत्म होगा, ब्याह कब होगा, ब्याह कब कटेगा, तलाक किस तारीख को मिलेगा, सब कुछ बता देने में सक्षम यह बाबा चोरों पर चमत्कार क्यों नहीं कर पा रहा है? क्या चोरी में इसके भी भक्त शामिल हैं? सवाल इससे बड़ा है कि यह न सिर्फ चमत्कार का पोल खोल है, बल्कि दरबार में बैठे हुए उन चोर भक्त रूपी दानवों का भी पोल खोल है, जिससे जाहिर तौर पर इस तरह के बाबा माफियाओं का गहरा लेना देना होता है। हो सकता है कि कमाई कम हो रही हो, इसलिए चोरों से भी साठगांठ कर लिया हो इस बाबा ने, और अब वह चमत्कार के इस जरिए भक्तों के डायरेक्ट ठगी में जुट गया हो, क्योंकि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों तरह की ठगी इस तरह के बाबा खूब करते हैं। आप सब जानते हैं कि जनज्वार का खर्च आपके जन सहयोग की बदौलत चलता है। आप भी जन सहयोग में शामिल हों और आज़ाद और स्वतंत्र पत्रकारिता को बनाए रखने के हमारे इस महाअभियान में शामिल हों। हमें इंतजार रहेगा आपके सहयोग का, क्योंकि आपका सहयोग ही हमारी मजबूती का सबसे ताकतवर रास्ता है। धन्यवाद साथियों।
अब प्रश्न दूसरा यह भी है कि क्या आने वाले समय में लोगों का की आंख खुलेगी, लोग यह समझ पाएंगे कि इस तरह के ठग बाबाओं से वह दूर रहें और वह चमत्कार के जरिए अपने जीवन में न रोग खत्म कर सकते, न अपने बच्चों को पास करा सकते, न पढ़ाई लिखाई करा सकते, न नौकरी दिलवा सकते, न जान दुश्मनी से छुटकारा पा सकते, बल्कि उन्हें यह खुद प्रयास करना होगा। और कम से कम मुंबई की इस घटना ने और ज़्यादा साफ कर दिया है कि ठगी का शालिग्राम बन चुका धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री आने वाले समय में इसकी और पोल खोल होगी और देश देखेगा कि कैसे यह पाखंडी सरेआम हो रहा है समाज के सामने और गैर वैज्ञानिक सोच के लिए यह अपराधी ठहराया जाएगा, क्योंकि यह पूरे देश के हिंदुओं को ठगने का काम कर रहा है, मूर्ख बनाने का काम कर रहा है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है bageshwar dham का यह दरबार जो मुंबई में लगा और वहां मीरा रोड में चोरों ने 36 महिलाओं के मंगलसूत्र उड़ा लिए और यह चमत्कार नहीं कर पाया। आखिरकार महिलाओं को पुलिस वालों के सामने ही जाकर हाथ जोड़ना पड़ा, गिड़गिड़ाना पड़ा। जरा सोचिए कि ये गहने गायब होने के बाद इन महिलाओं के घर में जो रस्साकस्सी पैदा होगी, झगड़ा झंझट पैदा होगा, आपसी तनाव पैदा होगा, उसके लिए ये बाबा क्यों नहीं सीधे तौर पर जिम्मेदार होगा? क्योंकि अगर इसके दरबार में इस तरह की चोरियां होती हैं और वहां ये चमत्कार नहीं कर पाता है तो फिर इस यह किस बात का बागेश्वर धामी है और किस बात का यह महामंडलेश्वर है। जनज्वार जनता की मीडिया।